2015 में पहली बार John Carreyrou की चौंकाने वाली रिपोर्ट सामने आने के बाद से Theranos घोटाला सुर्खियों में छाया हुआ है और इसने दुनिया भर के लोगों को मोहित और भयभीत कर दिया है। कंपनी के संस्थापक elizabeth holmes स्वतंत्र रहने की बोली हारने के बाद अब जेल में हैं, जबकि वह अपनी दोषसिद्धि और 11 साल की सजा के खिलाफ अपील कर रही हैं। हम Theranos विवाद के बारे में वह सब कुछ प्रकट करते हैं जो आपको जानना आवश्यक है। अब तक की पूरी कहानी सुने और आगे क्या खुलासा होने वाला है। डॉट यदि आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो कृपया सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और इस तरह के और एपिसोड के लिए कमेंट करें। डॉट 2014 में Theranos एक रक्त परीक्षण स्टार्टअप एक कथित क्रांतिकारी तकनीक पेश कर रहा था, जबकि मौजूदा तकनीक के लिए प्रत्येक नैदानिक परीक्षण के लिए रक्त की एक बूंद की आवश्यकता होती है। Theranos ने रक्त की केवल एक चुटकी के साथ कोलेस्ट्रॉल के स्तर से लेकर जटिल आनुवंशिक विश्लेषण तक सैकड़ों परीक्षण, माना जाता है कि 240 से अधिक करने में सक्षम होने का दावा किया है। स्वचालित, तेज और सस्ती Theranos ऐसी तकनीक पेश कर रही है जो चिकित्सा में क्रांति ला सकती है और दुनिया भर में जीवन बचा सकती है। डॉट Theranos की संस्थापक और सीईओ elizabeth holmes ने ट्यूशन के पैसे से कंपनी की स्थापना के लिए स्टैनफोर्ड को छोड़ दिया था और जब Theranos अपने चरम पर था तब वह केवल 30 वर्ष की थी। लैरी एलिसन और टिम ड्रेपर जैसे दिग्गजों से 700 मिलियन डॉलर से अधिक का निवेश जुटाने के बाद कंपनी silicon valley का उभरता हुआ सितारा बन गई थी और इसका मूल्य 9 Billion डॉलर से अधिक था, जबकि आधे से अधिक हिस्सेदारी के साथ होम्स को इस पद पर आसीन किया गया था। महिला स्टीव जॉब्स। डॉट एकमात्र समस्या, तकनीक काम नहीं आई। यह द वॉल स्ट्रीट जर्नल के दो बार पुलित्जर पुरस्कार विजेता पत्रकार John Carreyrou थे, जिन्होंने पहली बार 2015 में कहानी को उजागर किया था। Theranos तकनीक के प्रदर्शन पर संदेह करने वाली एक टिप प्राप्त करने के बाद जॉन की रुचि होम्स की जमीन का आविष्कार करने की कथित क्षमता से और अधिक बढ़ गई थी। स्टैनफोर्ड में केमिकल इंजीनियरिंग कक्षाओं के सिर्फ दो सेमेस्टर के बाद चिकित्सा प्रौद्योगिकी को तोड़ना, डराने धमकाने और कानूनी कार्रवाई की धमकियों के बावजूद Theranos के पूर्व कर्मचारी एरिका चेउंग और टाइलर शुल्ट्स, जिनके दादा जॉर्ज शुल्ट्स Theranos बोर्ड के सदस्य थे, ने जॉन के साथ कंपनी, इसकी तकनीक और प्रथाओं के अपने अनुभव साझा करना शुरू कर दिया। उन्होंने बोर्ड के सदस्यों के सामने झूठ का खुलासा किया।
डराने धमकाने और गोपनीयता की संस्कृति, प्रौद्योगिकी जो गुणवत्ता आश्वासन में बार बार विफल रही और महत्वपूर्ण रूप से वास्तविक रोगियों को भेजे गए परिणाम मौलिक रूप से गलत थे, जिस पर जीवन बदलने वाले चिकित्सा निर्णय लिए जा रहे थे। ऐसा प्रतीत होता है कि कंपनी दुस्साहसिक झूठ के अलावा और कुछ नहीं पर बनाई गई थी। Theranos व्हिसलब्लोअर्स की जानकारी के बड़े हिस्से के लिए धन्यवाद, John the Wall Street Journal में अपनी रिपोर्ट प्रकाशित करने में सक्षम था, जिसमें खुलासा किया गया था कि Theranos अपनी तकनीक की अक्षमता के कारण अपने अधिकांश परीक्षणों को चलाने के लिए अपनी तकनीक का उपयोग नहीं कर रहा था। एफडीए जांच शुरू हुई और जॉन की रिपोर्ट में जो कुछ भी लिखा गया था वह सही साबित हुआ। डॉट Theranos की प्रतिक्रिया आश्चर्यजनक थी। सबसे पहले होम्स ने अपने और कंपनी के खिलाफ किए गए दावों का सख्ती से खंडन किया। Theranos ने खुद जॉन पर मुकदमा करने की धमकी भी दी, जो कंपनी का कथित दुश्मन बन गया था। कुछ Theranos कर्मचारियों ने यहां तक कि भाड़ में जाओ कैरियर के नारे भी लगाए। डॉट बहरहाल 2018 में होम्स ने सीईओ के रूप में पद छोड़ दिया और कंपनी के पूर्व अध्यक्ष रमेश बलवानी के साथ उन पर आपराधिक धोखाधड़ी का आरोप लगाया गया। उन्होंने कथित तौर पर निवेशकों को गुमराह किया और कंपनी की रक्त परीक्षण तकनीक की दक्षता के बारे में जानबूझकर झूठे दावे किए। तीन महीने बाद एफबीआई की जांच के बाद कंपनी आधिकारिक तौर पर बंद हो गई, जिससे हजारों पूर्व कर्मचारी, जिनमें से कई जॉन को ईमानदार प्रतिभा वाले प्रतिभाशाली लोग लगे, कंपनी की धोखाधड़ी गतिविधि से अनजान थे और अपने भविष्य के बारे में अनिश्चित थे। जनवरी 2022 में होम्स को निवेशकों को धोखा देने के चार आरोपों में दोषी पाया गया और नवंबर में उसे 11 साल से अधिक जेल की सजा सुनाई गई। Theranos के पतन के बारे में अधिक जानकारी मुकदमे में सामने आई। अभियोजकों ने होम्स पर Theranos के व्यवसाय के अंतिम दिनों में सबूत नष्ट करने का आरोप लगाया। अपने बचाव में गवाही देते हुए होम्स ने Theranos के ऑपरेशन में गलतियों को स्वीकार किया, लेकिन यह कहना जारी रखा कि उसने कभी भी जानबूझकर मरीजों या निवेशकों को धोखा नहीं दिया। होम्स अपनी दोषसिद्धि और सजा के खिलाफ अपील करने का प्रयास कर रही है, लेकिन ऐसा करते समय वह जेल से बाहर रहने का दावा खो बैठी और अब सलाखों के पीछे है। अब तक इतने सारे उतार चढ़ाव के साथ ऐसा लगता है कि कहानी अभी खत्म नहीं हुई है।